अस्सलाम वालेकुम। स्पार्क्स वाले बहुत जल्द पाकिस्तानी मार्केट में आईफोन 16 प्रो मैक्स को लॉन्च करने वाले हैं। सॉरी मैं इधर उधर निकल गया। एक्चुअल में Sparx Note X smartphone launch करने वाले हैं जिसका फ़र्स्ट लुक अनवील हो चुका है और डिज़ाइन आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा आईफोन से इंस्पायर्ड है। रियर साइड पर वैसे ही कैमरा मॉड्यूल दिया है, triple camera setup, flash light दिया है। स्मार्टफोन यहाँ पर ब्लू कलर और गोल्डन कलर में अनवील हो चुका है और स्पार्क्स की ब्रांडिंग दी गई है। ये फ़ोन फ्लैट फ्रेम के साथ आता है और ये फ्रेम प्लास्टिक का दिया है और स्मार्टफोन एक साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आने वाला है। डिज़ाइन इंतहाई ज़्यादा इंस्पायर्ड है। इनफैक्ट आप ये कह सकते हो कि आईफोन के डिज़ाइन में स्पार्क्स की चीज़ें डाल दी गई है, इतना ज़्यादा सिमिलर है। इवन के कलर्स भी उसी तरह ही दिए गए हैं। सियारा ब्लू कलर है और टाइटेनियम गोल्ड कलर दिया गया है, जो कि डेफिनेटली I think बहुत से लोग पसंद करेंगे। मैं भी कुछ लोगों को ये फ़ोन पसंद नहीं आएगा, बट मेरा ये मानना है कि आप जब मिड रेंज सेगमेंट इनफैक्ट बीस हज़ार से ऊपर के फ़ोन में जाते हो तो कोशिश करो ये आईफोन वाले टाइप के डिज़ाइन मत ले आओ, चीप फील होता है। लोग बोलते हैं कि भाई ये किस तरह का डिज़ाइन है, आईफोन अफोर्ड नहीं कर सकती तो चाइनीज़ मोबाइल की कापी ले आए हो। तो ये चीज़ें स्पार्क्स को नहीं करनी चाहिए, अपना डिज़ाइन क्रिएट करना चाहिए। Sparx Note X smartphone के डिस्प्ले की बात की जाए तो इस फ़ोन में दिया गया है 6.74 इंच का एक एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला I P S display, जो कि 90 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। एक ड्यू ड्रॉप नॉच वाला डिस्प्ले दिया गया है और स्मार्टफोन पाँच सौ उन्नीस की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। इस फोन का जो डिस्प्ले एक ऑर्डिनरी डिस्प्ले है। I wish कि यहाँ पर पाँच होल कैमरा होता और रेजोल्यूशन फुल एच डी प्लस होता तो और भी अच्छी बात हो सकती थी। बट अगर देखा जाए तो ये जिस प्राइस में आता है उस प्राइस में हम ज़्यादा गिले शिकवे नहीं कर सकते। अंडर थर्टी के में ये फ़ोन एक्सपेक्टेड है तो उस हिसाब से I think ये डिस्प्ले आइडियल है। चीज़ें यहाँ पर ठीक ठाक है, बिल्कुल एक्सेप्टेबल है। Sparx Note X smartphone की चिपसेट की बात की जाए तो इस फ़ोन में दिया गया है मीडियाटेक हीलियो जी एटी एट का प्रोसेसर, जो कि ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड है और माली जी फिफ्टी टू का जी पी यू दिया गया है। स्मार्टफोन छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट में आने वाला है। ई एम सी का स्टोर टाइप सपोर्ट करेगा और एंड्रॉयड फोर्टीन का वर्जन देखने को मिलेगा जो कि स्टॉक एंड्रॉयड होगा। जी एटी एट एक डिसेंट एक कैपेबल प्रोसेसर है और अप्रिशिएटेबल बात है कि एटलीस्ट यहाँ पर स्पार्क्स वाले लेटेस्ट प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं। बट ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जी एटी एट ही दिया करो, क्योंकि पिछली बार आपने स्पार्क्स अल्ट्रा इलेवन में आ, जो है आपने जी एटी एट बताया था, बट इनफैक्ट उसमें जी एटी फाइव था। तो ऐसा ब्लंडर ऐसा फ्रॉड मत किया करो, जेन्युइन चीज़ दिया करो ताकि आपकी जो ब्रांड इमेज है वो बेहतर हो सके, लोग आपके लॉयल बन सके। अब बात करते हैं Sparx Note X smartphone के प्राइस एंड अवेलेबिलिटी के बारे में। तो अभी यहाँ पर सिर्फ टीजर अनवील हुआ है। उम्मीद है कि ये फ़ोन आपको अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान मार्केट में देखने को मिल जाएगा।
बाकी रही बात प्राइस की, तो ये फ़ोन तीस हज़ार के नीचे में लॉन्च होना चाहिए, क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है वो उस हिसाब से जस्टिफाई करता है, तीस हज़ार से ऊपर का जस्टिफाई नहीं करता। Sparx Note X smartphone के रियर साइड पर ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का दिया है एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ, एक डेप्थ सेंसर दिया है और एक क्यूवीजीए सेंसर दिया है, जबकि फ्रंट पर 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा अपने साथ लेके आता है। ये फ़ोन रियर कैमरा से टू के की रिकॉर्डिंग कर सकेगा और फ्रंट पर टेन एटी पी की रिकॉर्डिंग सपोर्ट करेगा। कैमरास की बात की जाए तो मेन कैमरा से थोड़ी बहुत उम्मीदें रख सकता हूँ, बट जो फ्रंट कैमरा है वो काफ़ी आर्डनरी है, तो वो जो सेल्फी कैमरा है वो इतना शान निशान नहीं है। बहरहाल ये फ़ोन जब लॉन्च होगा तो उसके बाद पता चल जाएगा कि इस फ़ोन के कैमराज कितने आलीशान है या कितने ज़्यादा कंप्रोमाइज्ड है। Sparx Note X smartphone में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और ये स्मार्टफोन अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। Type C port, headphone jack और एक सिंगल स्पीकर देखने को मिल जाएगा। Sparx Note X smartphone के बारे में आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये स्मार्टफोन आईफोन से हंड्रेड परसेंट इंस्पायर्ड है, वही कलर्स है, वही पैटर्न है, बट मैं ये समझता हूँ कि आईफोन से इंस्पिरेशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप अपना एक डिज़ाइन क्रिएट करते हो तो और भी ज़्यादा खूबसूरत और अट्रैक्टिव लगता है। आ, लोग आईफोन के अपने डिज़ाइन से बोर हो चुके हैं और आप लोग दोबारा से आईफोन वाले डिज़ाइन चिपका रहे हो, तो ये चीज़ थोड़ा सोचना चाहिए। सब्सक्राइब करते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।